नमस्कार दोस्तों। तो चलिए आज बनाते हैं पोटैटो चीज़ डोनट्स। बहुत कम सामान में तैयार हो जाते हैं, बहुत ही tasty होते हैं खाने में। तो इसे आप ट्राई ज़रूर कीजिए। रेसिपी अच्छी लगे तो please लाइक भी कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, पोटैटो चीज़ डोनट बनाने के लिए हमें चाहिए उबले हुए आलू और प्याज। प्याज को आप छील लीजिएगा और उसके बाद इसके हम रिंग्स काटेंगे। और ये जो बीच वाला प्याज है ना, इसे आप किसी सब्जी वगैरह में यूज़ कर लीजिएगा। और इस तरह के आप रिंग्स काट लीजिए। ट्राई कीजिए कि जो रिंग्स है आपके थोड़े से चौड़े हों। तो ये देखिए, इस तरह के चौड़े आपके रिंग्स होने चाहिए, जिससे कि इसमें चीज़ जो है वो अच्छे से फिर सेट हो जाएगी। तो बस रिंग्स हमने काट लिए हैं। अब हम बनाएंगे स्लरी। तो स्लरी बनाने के लिए मैंने यहाँ तीन चम्मच लिए हैं कॉर्न स्टार्च के। आप चाहे तो मैदा भी ले सकते हो। और थोड़ा सा इसमें नमक डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच नमक डालकर अब पानी डालेंगे और इसकी स्लरी बनाएंगे। स्लरी जो है इस तरह की होनी चाहिए, देखिए, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी ना बहुत ज़्यादा पतली। तो स्लरी हमारी तैयार है। अब हम पोटैटोज़ को, आलूओं को अच्छे से मैश कर लेंगे। और ध्यान रखिए कि जो आपके आलू हैं ना, बहुत ज़्यादा उबले हुए नहीं होने चाहिए। और ये देखिए, इस तरह से आटे के जैसे आप इन्हें मसल लीजिएगा। इस तरह से जब हम मसलेंगे ना तो इसमें गुठलियाँ नहीं बनेंगी। तो बस इसके अंदर आप डाल दीजिए दो से तीन चम्मच कॉर्न स्टार्च के, एक छोटा चम्मच नमक का और एक बड़ा चम्मच डालेंगे ब्लैक पेपर पाउडर, काली मिर्च का पाउडर डाल दिया। थोड़े से चिली फ्लेक्स भी डाल लेंगे और ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसमें ओरिगेनोज भी डाल सकते हो। बस अब इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे और इसका डो तैयार करेंगे। कॉर्न स्टार्च की जगह आप इसमें मैदा भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैदा जो है वो कम ही डालना है, ज़्यादा डालेंगे तो फ्लेवर अच्छा नहीं आएगा। तो चलिए अब हम चीज़ को स्लाइसिस में काट लेंगे। अगर आपके पास पहले से ही स्लाइस्ड चीज़ है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ मोज़रेला चीज़ यूज़ कर रही हूँ। तो बस आप इसे स्ट्रिप्स में अब काट लीजिएगा। और उसके बाद ये देखिए, मेरे पास थोड़े से ब्रेड क्रम्स भी हैं। हम डो लेंगे और इसे लंबा लंबा इस तरह से बेल लेंगे। ये देखिए, इस तरह से आप डो को तैयार कर लीजिए। अब आप लीजिए Onion Ring और बीच में डाल दीजिए जो हमने चीज़ काट कर रखी थी। तो बस आप कोशिश कीजिए कि आपके जो Onion Ring है थोड़े से चौड़े हों, जिससे कि देखिए चीज़ भरने में आसानी होती है। अब पतला सा हम डो इसके अंदर, ये देखिए इस तरह से चीज़ को अच्छे से ढक देंगे।
आलू को आपको बहुत ज़्यादा भी यूज़ नहीं करना है और बहुत ज़्यादा कम भी नहीं। तो बस बड़ी सावधानी से आप इसको अच्छे से ढक दीजिए। और इसके बाद हम ये देखिए, जो Onion Ring काटा है ना, उसको भी ढक देंगे। तो Onion Ring से क्या है कि हमें Donuts बनाने में आसानी होती है। अब थोड़ा सा हम डो और लेंगे और इसे ढक देंगे। ये देखिए इस तरह से चीज़ जो है वो अच्छे से ढक जानी चाहिए। अगर चीज़ अच्छी तरह से नहीं ढकेगी ना तो जब हम फ्राई करेंगे तो चीज़ मेल्ट हो जाएगी तेल के अंदर। तो ये देखिए यहाँ थोड़ा सा पैच और लगा देते हैं। अब एक साइड से तो हमने इसे तैयार कर लिया है। अब पलटेंगे इसको और दूसरी साइड से भी देखिए ढक देंगे। पहले ट्राई कीजिए कि जितना आलू है उसी से आप पहले इसको देखिए अच्छे से ढक दीजिए। अगर लगे तो बाद में थोड़ा सा आलू आप इसमें और डाल लीजिए। बस ध्यान यही रखना है कि चीज़ जो है वो बिल्कुल भी खुली नहीं रहनी चाहिए, चीज़ अच्छे से ढकनी है जिससे कि हमारी जो चीज़ है मेल्ट ना हो फ्राई करते हुए। तो ये देखिए कितनी अच्छी शेप आ गई। अब ब्रेड क्रम्स में आप रैप कर लीजिए इसको और जो एक्स्ट्रा ब्रेड क्रम्स हैं उसको आप झाड़ लीजिए इस तरह से। बस इसी तरह से आपको सारे Donuts तैयार कर लेने हैं और जब फ्राई करेंगे तो उसी टाइम आप स्लरी में डालिएगा, पहले स्लरी में नहीं डाल कर रखने। तो ये देखिए एक हमने डोनट उठाया और गर्म तेल के अंदर इसे हम फ्राई करेंगे। लेकिन पहले आप इन्हें ब्रेड क्रम्स में इस तरह से रैप कर लीजिए। थोड़ा सावधानी से ये काम करना पड़ेगा। तो चलिए अब फ्राई कर लेते हैं। और दोस्तों तेल जो है वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। अब क्योंकि मेरा जो पैन है थोड़ा चौड़े वाला है तो इसमें दो तीन Donuts आसानी से फ्राई हो जाएंगे। अगर आपके जो बर्तन है इस तरह का चौड़ा नहीं है फिर आप एक एक करके ही इसे फ्राई कीजिएगा। और दो स्पैचुला से इसे हम पलटेंगे। थोड़ी देर पहले ऐसे ही रहने दीजिए। जब आपको लगे कि नीचे की साइड से थोड़ा ब्राउन हो गया है तभी इसको पलटना है, पहले मत पलटिएगा। तो ये देखिए जब लाइट गोल्डन ब्राउन कलर के हो जाए ना तो इन्हें आप निकाल लीजिए, क्योंकि जब इन्हें हम बाहर निकालते हैं तो इनका जो कलर है थोड़ा सा और डार्क हो जाता है। ये देखिए अभी मैं आपको दिखा रही हूँ। और अगर एक्स्ट्रा जो ब्रेड क्रम्स हैं देखिए कई बार ज़्यादा डार्क हो जाते हैं तो उन्हें आप झाड़ लीजिए। और ये देखिए काट कर मैं दिखा रही हूँ। तो दोस्तों रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिएगा प्लीज़। तो जल्दी ही मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।